राजस्थान की प्राचीन सभ्यताओं का विश्लेषण आज हम करेंगे। विश्व की सभी प्राचीन सभ्यताएं जैसे नदियों के किनारे ही पनपी, सिंधु घाटी नदी सभ्यता सिंधु घाटी के किनारे, मिस्र सभ्यता मेसोपोटामिया की सभ्यता जैसे मिस्र की सभ्यता कहलाती है मिस्र नदी के तट पर। नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। आज हम बात कर रहे हैं राजस्थान की प्राचीन सभ्यताओं की। सबसे पहले हम जानेंगे कालीबंगा सभ्यता। कालीबंगा सभ्यता का विस्तार से हम अध्ययन करेंगे कि किस तरीके से ये सभ्यता और राजस्थान के किस जिले में पनपी, कितनी पुरानी ये सभ्यता है, ये कांस्य युगीन है, लौह युगीन है, किस प्रकार की सभ्यता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं प्राचीन सभ्यता, राजस्थान की कालीबंगा सभ्यता, जिसका स्थल है वो है जिला है हनुमानगढ़। ये सरस्वती नदी जो वर्तमान की घंगर नदी है उसके किनारे पनपी तीन हजार ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक इसका समय रहा। कांस्य युगीन सभ्यता, ये एक कांस्य युगीन सभ्यता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। खोजकर्ता इसके अमलानंद घोष हैं जिन्होंने उन्नीस सौ बावन में इसकी खोज की। उत्खननकर्ता इसके बीबी लाल और वी के थापर हैं। बीबी लाल यानी ब्रजवासी लाल और बी के थापर यानी बाल कृष्ण थापर। शाब्दिक अर्थ, कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है वो है काली चूड़ियाँ। विशेषताएं यानी पंजाब में बंगा का अर्थ चूड़ियाँ होता है, काली बंगा काली चूड़ियाँ। विशेषताएं यानी हनुमानगढ़ पंजाब के नज़दीक होने के कारण इसका पंजाबी में शब्द है वह काली चूड़ियाँ। विशेषताएं इसमें दोहरे जूते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। ये नगर दो भागों में विभाजित है और दोनों भाग सुरक्षा दीवार यानी परकोटे से घिरे हुए हैं। अलंकृत ईंट भी यहाँ से मिली है और अलंकृत फर्श के साक्ष्य भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। लकड़ी से बनी नाली के साक्ष्य भी यहाँ से मिले हैं। यहाँ से ईंटों से निर्मित चबूतरे पे सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं और जिसमें राख और पशुओं की हड्डियाँ भी प्राप्त हुई हैं और यहाँ से ऊँट की हड्डियाँ प्राप्त हुई हैं और ऊँट इनका पालतू पशु है। इससे प्राप्त, इससे जानकारी प्राप्त होती है कि इनका पालतू पशु है वो ऊँट है। यहाँ से सूती वस्त्र में लिपटा हुआ उस्तरा प्राप्त हुआ है। यहाँ से कपास की खेती के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। जूते हुए चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। युगल समाधि के साक्ष्य भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। यहाँ से मिट्टी से निर्मित स्केल फुट, फुटा जो होती है वो प्राप्त हुई है। यहाँ से शल्य चिकित्सा के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। एक बच्चे का कंकाल भी यहाँ से मिला है। भूकंप के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं। और वणकसर जो महोदय हैं उनके अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता को सरस्वती नदी की सभ्यता कहना चाहिए, क्योंकि सरस्वती नदी के किनारे 200 से अधिक नगर बसे हुए थे। नेक्स्ट हमारी सभ्यता है वो है आहड़ सभ्यता।
तो अब हम आहड़ सभ्यता के बारे में बात करेंगे। आहड़ सभ्यता जो जिला है वो है उदयपुर। आहड़ बेड़च नदी के तट पे विकसित हुई सभ्यता है। समय 1900 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व तक। काल इसका पाषाण, ताम्र पाषाण काल रहा। खोजकर्ता इसके उन्नीस सौ तिरपन में अक्षय कीर्ति व्यास, उत्खनन करता इसके 1956 में उत्खनन हुआ आर सी अग्रवाल यानी रतन चंद अग्रवाल द्वारा। सबसे अधिक उत्खनन कार्य उन्नीस सौ इकसठ में एच डी जो कि हंस मुख धीरज लाल सांकलिया ने किया। आहड़ का प्राचीन नाम रखा गया वो ताम्रवती और दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में इसे आघाटपुर या आघाट दुर्ग भी कहते थे। स्थानीय नाम इसका धूलकोर है, धूलकोट है। विशेषता भवन निर्माण में पत्थर का यहाँ प्रयोग हुआ है। उत्खनन में अनाज पीसने की चक्की यहाँ से मिली है। कपड़ों में छपाई किए जाने वाले छापे के साक्ष्य भी इस सभ्यता से मिले। तांबा गलाने की भट्टी यहाँ प्राप्त हुई है। तांबे की छह मुद्राएँ यानी सिक्के और तीन मोहरें भी यहाँ मिली हैं। चांदी से अपरिचित थे यहाँ, चांदी इस तरीके की सबूत मिले हैं, यहाँ से साक्ष्य मिले हैं कि चांदी से लोग अपरिचित थे। शव का सिर उत्तर दिशा में होता था यहाँ पे। यहाँ से एक भवन में छह मिट्टी के चूल्हे मिले हैं और मिट्टी के बर्तन और तांबे के आभूषण भी यहाँ से मिले। नेक्स्ट हमारी सभ्यता है वो है बालाथल सभ्यता। बालाथल सभ्यता के बारे में बात करते हैं जो कि उदयपुर जिले में ही है, वल्लभ नगर तहसील के पास है और बनास नदी के किनारे है बालाथल सभ्यता। समय इस इनका 1900 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व तक है। आहड़ सभ्यता से संबंधित ये ताम्र पाषाण युगीन स्थल है और इसके खोजकर्ता या उत्खननकर्ता जो हैं वो उन्नीस सौ तिरानवे में वी एन मिश्र ने की थी। तो वीरेंद्र नाथ मिश्र इसके उत्खनन करता है। विशेषता इसकी देख लेते हैं। भवन निर्माण में पत्थर के साथ ईंटों का यहाँ प्रयोग किया गया। विशाल भवन मिला जिसमें ग्यारह कमरे हैं। पशुओं के अवशेष भी यहाँ से मिले हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था के साक्ष्य मिले हैं। कृषि के साथ साथ पशुपालन का प्रचलन भी यहाँ से मिला है। इस तरीके के सबूत मिले हैं कि पता चलता है कि कृषि के साथ साथ यहाँ पशुपालन भी होता था। गिलूंड यानी गिलुंड सभ्यता, गिलुंद सभ्यता भी कह देते हैं। इसका स्थल है, जिला है, वो है राजसमंद। तो गिलुंड सभ्यता के बारे में हम बात करते हैं। ये सभ्यता आहड़ सभ्यता से संबंधित ताम्री पाषाण युगीन सभ्यता स्थली है ये भी।
आहड़ सभ्यता से संबंधित जो ताम्रपाषाण युगीन स्थल है, इसका खनन करता या कहें कि उत्खनन करता हैं, वो हैं वी बी लाल यानी ब्रजवासी ला, लाल। और ये समय था उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ अट्ठावन का। विशेषता पांच प्रकार के मृद भांड यानी मिट्टी के बर्तन यहाँ से मिले हैं, हाथी दांत की चूड़ियाँ मिली यहाँ से। धोली मगरा सभ्यता दूसरी है, वो है धोली मगरा, और धोली मगरा का स्थल है वो भी है उदयपुर है, और आहड़ सभ्यता का ये नवीनतम स्थल है धोली मगरा। गणेश्वर सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता जो कि सीकर में है, और ये ताम्र युगीन सभ्यता की जननी मानी जाती है। सीकर नीम का थाना कांतली नदी के किनारे 2800 ईसा पूर्व ताम्रपाषाण काल की ये जननी है। खोज करता है, उत्खनन करता इसके हैं रतन चंद अग्रवाल, आर सी अग्रवाल जिनको कहते हैं, और 1977 में इसकी खोज की गई। विशेषताएं, मछली पकड़ने का कांटा यहाँ से मिला है, ताम्र निर्मित कुल्हाड़ी यहाँ से मिली है, शुद्ध तांबे से निर्मित तीर, भाले, तलवार, बर्तन, आभूषण, सुइयां मिली हैं, और यहाँ से तांबे का निर्यात भी किया जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को तांबे की आपूर्ति यहीं से होती थी। ताम्रयुगीन सभ्यता या तांबे का निर्यात यहाँ से किया जाता था, तो ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी ये सीकर में। नेक्स्ट हमारी सभ्यता है वह है बैराठ सभ्यता, जो कि जयपुर में है। बाण गंगा नदी के किनारे 600 ईसा पूर्व से एक ईस्वी तक लोह युगीन सभ्यता है ये। खोजकर्ता या उत्खनन करता जब हैं इनके, ये हैं दयाराम साहनी, जो 1935-36 में खोज की गई। और प्रमुख जो स्थल है इसका खोज करने वाला वो बीजक की पहाड़ी, भीम की डूंगरी, मह महादेव की डूंगरी जो कि जयपुर में है, इन डूंगरियों में इसकी खोज हुई। विशेषता इसकी देख लेते हैं कि महाजनपद संस्कृति के साक्ष्य जो छः छः सौ ईसा पूर्व से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व तक मत्स्य जनपद की ये राजधानी रही। महत्वपूर्ण फैक्ट है कि ये मत्स्य जनपद की राजधानी कौन सी सभ्यता मानी जाती है या तो बैराठ, विराटनगर, मत्स्य जनपद जयपुर, अलवर, भरतपुर में फैला हुआ था। विराटनगर बैराठ का प्राचीन नाम है। महाभारत महाभारत संस्कृति के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं। तो पांडु ने अपने एक वर्ष का अज्ञातवास विराटनगर के राजा विराट के यहाँ व्यतीत किया, ऐसा साक्ष्य बताते हैं। बौद्ध धर्म के साक्ष्य भी यहाँ से मिले हैं।
बराट से हमें एक गोलाकार बौद्ध धर्म का मठ मिला है। यहाँ एक सवर्ण मंजूसा यानी कलश भी मिला है, जिसमें भगवान बुद्ध के अस्थियों के अवशेष मिले हैं और मौर्य संस्कृति के साक्ष्य भी यहाँ से मिले हैं। मौर्य समाज 322 ईसा पूर्व से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक अशोक का भामरू शिलालेख बराट से ही मिला है। भामरू शिलालेख की जो खोज है वो अठारह में कैप्टन बर्ट ने की थी और इसकी भाषा प्राकृत भाषा मिली है, लिपि ब्राह्मणी मिली है। वर्तमान में भामरू शिलालेख कोलकाता के संग्रहालय में सुरक्षित रखा हुआ है। हिंद यूनानी संस्कृति के साक्ष्य भी यहाँ से मिले हैं और यहाँ से चांदी के सिक्के छत्तीस में से अट्ठाईस सिक्के हिंद यूनानी राजाओं के मिले और अट्ठाईस में से सोलह सिक्के मिनेंडर जो राजा प्रसिद्ध हिंद यूनानी राजा थे उनके मिले हैं। शेष आठ सिक्के प्राचीन भारत के सिक्के या पंचमार्क के हैं। अन्य सभ्यता की बात करें तो ये बागोर भीलवाड़ा में, जो कि कोठारी नदी के किनारे है, इसके उत्खननकर्ता वीरेंद्र नाथ मिश्र हैं। प्राचीन पशुओं के अस्थियों के अवशेष यहाँ से मिले हैं और भारत का सबसे संपन्न पाषाण स्थल यही है। और चंद्रावती सभ्यता चंद्रावती सभ्यता का स्थल है वो है सिरोही। गरुड़ासन पर विराजित विष्णु भगवान की मूर्ति यहाँ से मिली है। कर्नल जेम्स टोड ने भी इस सभ्यता का जिक्र अपनी पुस्तक में किया है, चंद्रावती सभ्यता का। और सुनारी सभ्यता, राजस्थान के झुंझुनू में सुनारी सभ्यता के अवशेष मिले हैं। सुनारी सभ्यता हम देख लेते हैं अब। लोहा गलाने की भट्टी यहाँ से मिली है और रेड टोंक से एक दूसरी सभ्यता रेड टोंक में लोहे के भंडार यहाँ से प्राप्त हुए हैं। इस कारण इसे प्राचीन भारत का टाटा नगर भी कहा जाता है। रेड टोंक को एशिया का सबसे बड़ा सिक्कों का भंडार यहीं से मिला है। गरदड़ा एक और सभ्यता बूंदी में, जो छाजा नदी के किनारे प्रथम बर्ड राइडिंग रॉक पेंटिंग के शैल चित्र यहाँ से मिले। ये प्रदेश में प्रथम पुरातत्व महत्व की पेंटिंग है। नालिया सर जयपुर, जो कि लोहयुगीन सभ्यता है। रंग महल पीलीबंगा हनुमानगढ़। कांस्य सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल गुरु शिष्य की मूर्तियाँ।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।